नमस्कार दोस्तों, मैं आप लोगों के बीच में कुछ विषय लेके आया हूँ। बहुत से फ्रेंड लोगों ने मुझे पूछा है मेरे व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर कि fake Agent से कैसे बचा जा सकता है और fake Agent से बचने के लिए क्या करना चाहिए। दोस्तों, ये विषय जो है, ये विषय मेरे भी बहुत दिल के नज़दीक है, क्योंकि भारत जैसे देश के अंदर बहुत से लोगों का मन होता है कि उनको विदेश जाना है, job से रिलेटिव, shipping लाइन से रिलेटिव लोग job के लिए जाते हैं, टूरिस्ट visa के लिए जाते हैं, स्टडी visa के लिए जाते हैं। बहुत से visa के पर्पज़ से लोग India से बाहर job के लिए जाते हैं, स्टडी के लिए जाते हैं। तो लोगों का यही क्वेश्चन है कि हम लोग fake Agent के थ्रू कैसे बच सकते हैं या fake Agent के थ्रू हम लोग क्या करें ऐसे कि fake Agent के थ्रू हम लोग ना फंसे, हमारा पैसा ना फंसे। तो दोस्तों, मैं यही कहना चाहूँगा कि fake Agent से बचने के लिए सिंपल सा फंडा है कि यदि आप लोग job के लिए ट्राई कर रहे हैं विदेशों के लिए, या टूरिस्ट visa के लिए अप्लाई कर रहे हैं, या स्टडी visa के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो उससे रिलेटेड आपको सिर्फ यही करना है कि कोई भी एजेंट हो, India में हो, बाहर में हो, job लगने से पहले या स्टडी visa के लगने से पहले कोई भी पैसा ना दे एजेंट को। और एजेंट को यदि आप पहले पैसा दे देते हैं तो आप भी जानते हैं कि वह पैसा निकालना बहुत मुश्किल हो जाएगा, पैसा निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो कोशिश कीजिए भाई कि बिना एजेंट का रजिस्ट्रेशन नंबर चेक किए आप लोग उस एजेंट के थ्रू से job ना लें, प्लेसमेंट ना लें, क्योंकि ऐसी स्थिति के अंदर आप लोगों के साथ धोखाधड़ी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। कोशिश कीजिए कि आप लोग पहले जो भी डॉक्यूमेंट है चेक कीजिए, जो आपको कोई भी एजेंट आपको job से रिलेटेड visa लगा के दे रहा है, उस visa को आप मेल आईडी पे जाके, वेबसाइट पर जाकर चेक कीजिए। यदि आपको सपोज that Dubai का visa लग रहा है तो दुबई की कंट्री की वेबसाइट पर जाकर चेक कीजिए, जो जो job से रिलेटेड दुबई की वेबसाइट रहती है तो उस पर जाके चेक कीजिए कि आपका visa ओरिजिनल है, फेक तो नहीं है। यह सब चेक करने के बाद ही पैसा दें। मैं आप लोगों को एक आध उदाहरण ऐसा देना चाहता हूं कि जिससे आपको फ्यूचर के अंदर धोखाधड़ी चांसेस होने के ना के बराबर होंगे। यदि आप लोग मेरे टिप्स को फॉलो करते हैं तो आपको धोखाधड़ी होने के चांसेस कम हो जाते हैं। और दोस्तों, मैं आगे भी आप लोगों के लिए वीडियो लेके आता रहूँगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक भी कीजिए। तो यही है दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा कि यदि कोई भी पर्सन ये है कि job के लिए अप्लाई कर रहा है तो आप लोग एजेंट को पहले पैसा मत दीजिए, पहले पैसा मत दीजिए। पहले यदि आप लोग पैसा देते हैं तो गड़बड़ होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और यही चाहूँगा कि आप लोग आगे भी मुझे सपोर्ट कीजिए, मैं आप लोगों को और भी अच्छी अच्छी वीडियो बना के देता रहूँगा। और आप लोग कमेंट कीजिए कि आपको किससे रिलेटिव वीडियो बना के मैं दूँ जो आप लोगों को हेल्प करे। और धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।